नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरे यानी अनु के साथ। And as you all can see on your screen, आज का हमारा टॉपिक है PHYSICAL FEATURES OF INDIA। इसमें दोस्तों हम लोग बात करेंगे class 9 के geography की और स्पेशली हम बात करेंगे HIMALAYAS की, द himalayan mountain system. तो इस दोस्तों इस सेशन को शुरू करने से पहले हम एक एनिमेशन के थ्रू ये समझेंगे कि what is this Gondwana land और हिमालय या फिर हमारा प्यारा इंडिया या फिर सारे के सारे कॉन्टिनेंट्स का निर्माण कैसे हुआ। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग इस एक एनिमेशन में देख सकते हैं कि हज़ारों करोड़ों साल पहले पूरी की पूरी धरती एक एक बड़े लैंडमास का हिस्सा था। फिर जैसे ही टेक्टोनिक प्लेट्स में मूवमेंट होती है, धरती अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में डिवाइड हो जाती है, फर्दर डिवीज़न होता है। तो हमारा जो इंडिया है वो आप देख रहे होंगे कि धीरे-धीरे करके मूव होता है और जाके ये यूरोशियन प्लेट में टकरा जाता है। जैसे ही ये टकराता है, इसके टकराने से धरती का, अ, हिमालय का निर्माण होता है और हम देखते हैं हमारे आज का वर्ल्ड। तो ये जो भी हमने एनिमेशन में देखा दोस्तों, ये थी हमारी प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी और इसी वजह से बनता है हमारा इंडिया, हमारा himalayan system. तो आगे चलिए शुरू करते हैं without any further delay. So let's start. सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे हमारे प्यारे इंडिया की। इंडिया जो है पूरी दुनिया में सेवन्थ लार्जेस्ट लैंडमास है। तो दुनिया के सारे के सारे जितनी भी कंट्रीज हैं उनमें एरिया की दृष्टि से इंडिया सबसे विशाल है। और अगर इसमें प्रैक्टिकली देखा जाए तो हर चीज़ आपको फिजिकल फीचर इसका हर तरीके का मिलेगा, चाहे वो, अ, माउंटेन्स हो, चाहे प्लेन्स हो, चाहे प्लेटू हो, चाहे आइलैंड्स हो, हर चीज़ आपको इंडिया में देखने को मिलेगी। फर्दर अगर मैं दोस्तों इसकी बात करूं तो ग्रेट फिजिकल वेरिएशन में मैंने यहाँ पे तीन चीज़ों को स्पेसिफिकली नोट किया है। सबसे पहले मैंने पेनिनसुलर प्लेटू को नोट किया है, उसके बाद माउंटेन्स को नोट किया है और फिर लास्टली मैंने नदर्न प्लेन्स को नोट किया है। तो पेनिनसुलर प्लेटू दोस्तों इग्नियस या मेटामॉर्फिक रॉक से बनते हैं, इनको लावा चट्टाने भी बोलते हैं। और क्योंकि दोस्तों ये मोस्ट एंशियंट जो लैंडमास है यानी कि आपका गोंडवाना लैंड उसका हिस्सा माना जाता है, तो इसलिए हमारा जो पेनिनसुलर प्लेटू है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल और एंशियंट लैंडमास है। स्टेबल इसलिए कहा जाता है क्योंकि दोस्तों पेनिनसुलर प्लेटू में एक भी अर्थक्वेक नहीं आता और आता है तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं। तो that is why it is the most stable and ancient, ancient landmass on earth. अब अगर हम बात करें दोस्तों himalayan mountain system की, तो बहुत ही ज़्यादा यूथफुल है। यूथफुल और फोल्ड mountain इनको बोला जाता है, अनस्टेबल हाईएस्ट पीक्स बोला जाता है इसको, यूथफुल और फोल्ड माउंटेन्स, बिकॉज ये जो है दोस्तों ये इनको बने हुए सिर्फ कुछ ही मिलियन साल हुए हैं और इनको जब ये बने थे दोस्तों तो फोल्डिंग ऑफ अर्थ क्रस्ट हुआ था। तो जब टेक्टोनिक एक्टिविटी होती है दोस्तों पूरी की पूरी अर्थ में, तो उस वजह से जो है, अ, एक प्लेट जो है दूसरी प्लेट से चक-, टकराती है और जब ये टकराती है तो बीच में एक बहुत भारी उभार आ जाता है। उसी उभार का नतीजा है कि हमारा इंडिया ग्रेट HIMALAYAS नॉर्थ में देखता है, ठीक है। तो हिमालय जो है वेरी यूथफुल है क्योंकि इसको बने हुए मिलियन ही ईयर हुए हैं और अनस्टेबल इसको बोला जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जितने भी अर्थक्वेक आते हैं मोस्टली himalayan रीजन में आते हैं अगर हम इंडिया की बात करें तो। तो इसमें बहुत ज़्यादा डीप वैलीज हैं, प्लस हाईएस्ट पीक्स भी आपको हिमालय में ही मिलेगी। लास्टली अगर हम बात करें दोस्तों नदर्न प्लेन्स की, तो नदर्न प्लेन्स का निर्माण कैसे हुआ है? मान लीजिए ये हमारा हिमालय है, यहाँ से जितनी भी नदियाँ बहती हैं वो अपने साथ बहुत सारा मिट्टी, सेडिमेंट्स और टुकड़े लेके आती है रॉक्स के, और वो रॉक्स और वो टुकड़े लाके वो प्लेन्स में जमा कर देती है, that is called northern plains. और वो नदर्न प्लेन जो है बहुत ज़्यादा फर्टाइल है क्योंकि वहाँ पे एलुवियल डिपॉजिट्स होता है। तो ये था दोस्तों पेनिनसुलर, himalayan और नदर्न प्लेन्स के बारे में, ठीक है। फर्दर अगर हम बात करें तो यहाँ पे आता है physical division of India. India को टोटली छह भागों में डिवाइड किया जा सकता है। Himalayan mountains northern most mountains हैं, उसके बाद आते हैं आपके नदर्न प्लेन्स, फिर आता है आपका indian डेजर्ट, उसके बाद आता है डेक्कन प्लेटू, और फिर आता है आपका कोस्टल प्लेन्स। जो हम ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स देख रहे हैं, these are the coastal plains of India. And in the end हम देखते हैं बे ऑफ बंगाल में, अ, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स और अरेबियन सी में हमारा है लक्षद्वीप आइलैंड। तो ये था दोस्तों हमारा इंडिया के बारे में सब कुछ। अगर हम बात करें दोस्तों अपने सेशन की, तो द माउंटेन्स, द हिमालय की अगर हम बात करें तो जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ये यंग एंड फोल्ड माउंटेन्स हैं, वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में फैले हुए हैं और वेस्ट में आपको दिखाई देगी इंडस और ईस्ट में आपको दिखाई देगी ब्रह्मपुत्रा। तो इस वाले मैप में अगर आप ध्यान से नज़र डालें तो आप देखेंगे दोस्तों कि वेस्ट में आपको दिखाई देगी इंडस रिवर हियर, ये रही आपकी इंडस रिवर, और ब्रह्मपुत्रा अगर मैं दिखाऊं तो ये है दोस्तों आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर। यहाँ पे इस तरीके से ये रिवर फॉर्म होती है और हिमालय की ईस्टर्न मोस्ट बाउंड्री बनाती है। ब्रह्मपुत्रा क्या बनाती है? ईस्टर्न मोस्ट बाउंड्री, और इंडस क्या बनाती है? हिमालय की वेस्टर्न मोस्ट बाउंड्री बनाती है, ठीक है। तो this is the, uh, eastern and western most boundaries of India. Further अगर मैं बात करूं दोस्तों तो the Himalaya represent the loftiest and one of the most continuous mountain barriers of the world. आप क्या, आपने कभी नोटिस किया है दोस्तों, अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री या indian हिस्ट्री को देखेंगे तो आपने कभी ये नहीं महसूस किया होगा कि इंडिया में नॉर्थ की तरफ से कभी कोई अटैक हुआ है। इंडिया में नॉर्थ की तरफ से कभी कोई अटैक नहीं हो सकता, इसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल ज़ीरो है, क्योंकि हिमालय जो है इसकी एवरेज हाइट जो है दोस्तों सिक्स थाउजेंड मीटर्स है और, और ये जो है कंटिन्यूअस माउंटेन्स है, मतलब इसमें आपको बैरियर नहीं दिखाई देगा। As you can see here, इस मैप में ये जो रेड लाइन देख रहे हैं आप दोस्तों, ये बिल्कुल कंटिन्यूअस है, ठीक है, और ये इसमें बिल्कुल एक भी आपको दरार नहीं दिखाई दे रही है, यानी कि ये जो है हमारे इंडिया का नदर्न मोस्ट एरिया है और इसमें बिल्कुल भी दरार नहीं है और ये कंटिन्यूअस एंड लॉफ्टियस्ट माउंटेन्स हैं, इसलिए नॉर्थ की साइड से अटैक होना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 6000 फीट की ऊंचाई पे जाके, 6000 मीटर की ऊंचाई पे जाके और फिर बाद में इतनी ठंड में कोई इंडिया पे अटैक करे तो ये बिल्कुल प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। और ये देन किसकी है? HIMALAYAS की, क्योंकि these are the loftiest and most continuous mountains in the world, ठीक है। ये जो है एक आर्क की फॉर्मेशन में है और 2400 किलोमीटर का एरिया जो है कवर करते हैं। तो as you can see here, ये आर्क की फॉर्मेशन में है और वेस्ट से लेके ईस्ट तक ये 2400 किलोमीटर्स का एरिया कवर करते हैं। इनकी जो विड्थ है वेरीज करती है, 400 किलोमीटर कश्मीर में होगी, 150 किलोमीटर अरुणाचल प्रदेश में, यानी कि इनकी जो चौड़ाई है वो कश्मीर में 400 किलोमीटर है और अरुणाचल प्रदेश में सिर्फ 150 किलोमीटर आपको इनकी चौड़ाई दिखाई देगी। ब्रह्मपुत्रा रिवर जैसा कि मैंने बताया ईस्टर्न मोस्ट बाउंड्री बनाती है और इंडस रिवर जो है वेस्टर्न मोस्ट बाउंड्री बनाती है। तो this is what your Himalayan mountain system. तो ये था दोस्तों कलेक्टिवली हिमालय के बारे में। अगर हम बात करें कि हिमालय को और कितने डी-, अ, हिस्सों में बांटा जा सकता है, तो 3 पैरेलल रेंजेस आती है हिमालय में, हिमाद्री, हिमाचल और शिवालिक। हिमाद्री को ग्रेटर हिमालय और इनर हिमालय भी बोला जाता है, जो आपका लाइट ब्लू कलर में है। थोड़ा और डार्क ब्लू कलर हो जाता है, ये रिप्रेजेंट करता है आपके लेसर हिमालय को। और इन दी एंड जो थर्ड लेयर है वो आपकी शिवालिक लेयर को रिप्रेजेंट करती है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे हिमाद्री रेंज की। तो हिमाद्री में देखिए दोस्तों, हिमाद्री, हिम का मतलब होता है बर्फ और आद्री का मतलब होता है माउंटेन्स। तो वो mountain जो बर्फ से ढके हुए रहते हैं आर कॉल्ड हिमाद्री माउंटेन्स। तो नाम से ही पता चलता है दोस्तों कि हिमाद्री यानी कि जो, अ, ग्रेटर हिमालय में आने वाले माउंटेन्स हैं वो हमेशा बर्फ से ढके रहते हैं। अब जब वहाँ पे हमेशा ही बर्फ दिखेगी तो प्लस वहाँ पे आपको ग्लेशियर भी ऑटोमेटिकली ही दिखाई देंगे, ठीक है। तो हिमाद्री हमेशा बर्फ से ढकी रहती है, प्लस इसमें बहुत सारे ग्लेशियर्स होते हैं। इसी एरिया में, इसी हिमाद्री में दोस्तों आपको दुनिया की सबसे हाईएस्ट पीक्स दिखाई देंगी, चाहे वो माउंट एवरेस्ट हो, चाहे वो केटू हो, चाहे वो कंचनजंगा हो, कोई सी भी हाईएस्ट mountain हो आपको हिमाद्री में ही दिखाई देगी।
ठीक है, माउंट ये ये भी मैंने बता दिया है आपको कि नदर्न मोस्ट mountain है, क्योंकि आप देखिए इंडिया के बिल्कुल नॉर्थ में है तो ये नदर्न मोस्ट माउंटेन्स हैं। और ये जो हिमाद्री है ना दोस्तों, इसमें एक भी बैरियर नहीं है, इसमें एक भी दरार आपको नहीं दिखाई देगी ये, और ये मोस्ट कंटिन्यूअस माउंटेन्स है। Himadri range is the most continuous range, और इसकी जो एवरेज ऊंचाई है वो है सिक्स थाउजेंड मीटर्स, ठीक है, और 6000 मीटर की इसकी ऊंचाई है और इसकी विड्थ है डेढ़ सौ से 400 किलोमीटर, ठीक है। तो वेरी कर जाती है विड्थ, लेकिन जो इसकी हाईएस्ट है एवरेज हाइट वो है six thousand metre average height. तो ये था दोस्तों हमारा हिमाद्री। हिमाद्री के बारे में पढ़ लिया। अब अगर हम बात करें दोस्तों लेसर हिमालय की, तो हिमाचल भी इसको बोला जाता है, क्योंकि हिमाचल बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है जो लेसर हिमालय में पड़ता है, ठीक है। तो लेसर हिमालय जो है mainly high compressed and altered rock से बनता है। बहुत सारी रॉक्स जब बहुत ज़्यादा बुरी तरह से कंप्रेस हो जाती हैं तो धीरे धीरे ऊपर उठने लगती है और उसी ऊंची उठी हुई रॉक से बनता है हमारा लेसर हिमालय, यानी कि the second parallel range of Himalaya. इसी इसी एरिया में दोस्तों आपको मिलेगा पीर पंजाल रेंज, ठीक है। तो लेसर हिमालय में आपको पीर पंजाल रेंज मिलेगा, हिमाद्री में आपको एवरेस्ट मिलेगा, ठीक है। और कुल्लू मनाली या फिर हिमाचल हो गया तो कश्मीर वैली हो गई, ये सारी की सारी जो फेमस डेस्टिनेशंस हैं वो आपको लेसर हिमालय में ही मिलेगी। और लेसर हिमालय सारा साल बर्फ से ढका हुआ नहीं रहता है, ठीक है। और स्पेशलिटी क्या है लेसर हिमालय की, कि ये अपने टूरिज्म के लिए मेनली जाना जाता है। तो हमने क्या देखा कि highly compressed and altered rock से बना होता है और longest and the most important range जो है इसकी पीर पंजाल रेंज है जो आपको यहाँ पे दिखाई देगी। और इसमें कुल्लू मनाली, हिमाचल प्रदेश, ये सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। प्लस ये अपने हिल स्टेशन के लिए जाना जाता है। अब इसकी ऊंचाई की बात करें तो 3700 से 4500 मीटर्स तक इसकी ऊंचाई होती है और 50 किलोमीटर तक इसकी एवरेज विड्थ होती है, यानी कि 50 किलोमीटर तक इसकी एवरेज चौड़ाई होती है। तो ये था दोस्तों हमारा हिमाचल या लेसर हिमालय, ठीक है। और आगे अगर हम बात करें तो ये आएगा हमारा शिवालिक। शिवालिक रेंज जो है दोस्तों the third most important range है हिमालय की। तीन ही रेंज है और तीसरी रेंज जो है इसको हम शिवालिक बोलते हैं। इसकी एवरेज जो विड्थ है वो 10 से 50 किलोमीटर तक है। इसकी चौड़ाई जो है, ज़्यादा चौड़े mountain आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देंगे, प्लस ज़्यादा ऊंचे mountain भी आपको नहीं दिखाई देंगे, यहाँ पे आपको एवरेज माउंटेन्स दिखाई देंगे।
mountain की जो एज वो अल्टीट्यूड है 900 से 1100 मीटर्स तक आपको बेसिकली यहाँ पे दिखाई देगा। और ये जो रेंज है दोस्तों, इसमें क्या होता है शिवालिक में, ये आपका है ग्रेटर हिमालय, फिर आता है आपका लेसर हिमालय। <clears throat> यहाँ से जो बहने वाली रिवर्स हैं ये अपने साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स लेके आती हैं और रॉक्स के टुकड़े लेके आती हैं और लाके वो शिवालिक रेंज में इसको इकट्ठा कर देती है। तो अब हम क्या देखते हैं दोस्तों कि शिवालिक रेंज में अनकंसोलिडेटेड सेडिमेंट्स होते हैं जो रिवर अपने साथ लेके आती है। तो ग्रेटर हिमालय से पानी बहता है, लेसर हिमालय में जाता है और लेसर से शिवालिक में जाता है और शिवालिक में बहुत सारे सेडिमेंट्स आपको दिखेंगे, सेडिमेंट्री रॉक्स दिखेंगी, ठीक है। और शिवालिक में जो वैली होती है वो थिक ग्रेवल एलुवियल से होती है, तो यानी कि शिवालिक में मेनली आपको एलुवियल सॉइल दिखाई देगी और फर्दर अगर शिवालिक से भी नदियां बहें तो प्लेन में चली जाएंगी और प्लेन में आप बहुत फर्टाइल लैंड देखेंगे, जो हम नॉर्दर्न प्लेन्स में आगे इसकी बात करेंगे। शिवालिक में आपको क्या मिलेंगे, जितने भी दून्स हैं, जितने भी जैसे आपका कोटली दून है, देहरादून है, पाटली दून है, तो ये सारे के सारे जो दून हैं आपको शिवालिक रेंज में मिलेंगे। तो हिमाद्री रेंज में आपको हाईएस्ट mountain पीक्स मिलेगी, ग्लेसर हिमालय में आपको हिमाचल दिखेगा, पीर पंजाल रेंज मिलेगी, ठीक है। और जितनी भी कश्मीर वैली या इम्पोर्टेंट हिल स्टेशन है वो यहाँ पे लेसर हिमालय में आपको दिखाई देगा और शिवालिक में आपको दून दिखाई देंगे, यानी देहरादून, कोटली दून, ये सब जो दून है वो आपको दिखाई देंगे। तो अगर हम बात करें दोस्तों, अभी तक हमने बात की थी पैरेलल डिवीजन ऑफ हिमालय की, थ्री पैरेलल रेंजेस है। तो अगर हम बात करें दोस्तों कि हिमालय को और फर्दर कितने तरीके से डिवाइड किया जा सकता है, तो हिमालय को फर्दर रिवर्स के आधार पे भी डिवाइड डिवाइड किया जा सकता है। यहाँ देखिए दोस्तों, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो डिवीज़न है वो, सॉरी, वेस्ट से ईस्ट की तरफ डिवीज़न है रिवर की बेसिस पे किया जा सकता है। सबसे जो वेस्टर्न मोस्ट डिवीज़न है दोस्तों उसको पंजाब हिमालय बोलते हैं और ये पंजाब हिमालय जो है इंडस और सतलुज रिवर के बीच का एरिया है। तो इंडस और सतलुज रिवर के बीच का एरिया पंजाब हिमालय कहलाता है। सतलुज और काली रिवर के बीच के एरिया को कुमाऊं हिमालय कहते हैं। क्या कहते हैं? कुमाऊं हिमालय। तो कुमाऊं हिमालय सतलुज और काली रिवर के बीच का है। फर्दर अगर आगे जाएं तो काली रिवर से तीस्ता रिवर के बीच का जो एरिया है उसको नेपाल हिमालय बोलते हैं। और इन दी एंड जो ईस्टर्न मोस्ट डिवीजन है वो है असम हिमालय, जो तीस्ता से दिहांग रिवर या जिसको ब्रह्मपुत्रा रिवर भी बोलते हैं वो है। तो दोस्तों दिहांग बोल लो या ब्रह्मपुत्रा बोल लो, दोनों सेम है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा को दिहांग रिवर बोला जाता है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि इंडस रिवर और सतलुज के बीच का हिमालय पंजाब हिमालय कहलाता है, सतलुज और काली रिवर के बीच का हिमालय ये कुमाऊं हिमालय कहलाता है, ठीक है। और आगे अगर काली रिवर और तीस्ता रिवर के बीच का हिमालय नेपाल हिमालय कहलाता है, और तीस्ता और दिहांग रिवर या ब्रह्मपुत्रा रिवर के बीच का हिमालय इसको असम हिमालय बोलते हैं। दोस्तों जब हमारा ये हिमालय असम में पहुंचता है और असम हिमालय बनता है तो यहाँ से बहुत ज़्यादा शार्प टर्न ले लेता है नीचे की तरफ, और यहाँ से बनता है इंडिया की ईस्टर्न मोस्ट बाउंड्री। तो पूर्व है, पूर्व का आंचल है, तो इसलिए इसको पूर्वांचल रेंज भी बोला जाता है, ठीक है। और अभी हम बात करेंगे दोस्तों पूर्वांचल रेंज की, ठीक है। तो आगे चलते हैं। तो ये है पूर्वांचल माउंटेन्स। जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों, जैसे ही <clears throat> असम हिमालय में पहुंचता है वहां से ये एकदम से शार्प टर्न ले लेता है, as you can see here in this map here, yes. तो ये देखिए, ये हिमालय यहाँ से पहुंचा और यहाँ से, यहाँ से इसने बिल्कुल नीचे शार्प टर्न ले लिया, आगे नहीं गया बल्कि यहाँ ऐसे शार्प टर्न ले लिया इसने, और शार्प टर्न ले लिया तो नीचे आपके अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है और मिजोरम है। यहाँ पे आके ये पूर्वांचल हिल्स बना के, पूर्वांचल हिल्स बना दिया है और स्टेट के नाम पे इनका नाम रखा गया है। तो ये है आपकी नागालैंड में अगर है तो आपकी नागा हिल्स बन जाएगी, मणिपुर में है तो मणिपुर हिल्स बन जाएगी, मिजोरम में है तो आपकी मिजो हिल्स बन जाएंगी, और अरुणाचल प्रदेश में इसको बोलते हैं पटकाई बूम। तो यहाँ जो एरिया है, ये वाला एरिया, इसको बोलेंगे पटकाई बूम, ठीक है। और यहाँ पे तीन और हिल्स आपको दिखाई देगी दोस्तों, यहाँ पे as you can see here, zoom करके, yes, Garo, Khasi and Jaintia hills. ये कहाँ पे है? गारो, खासी एंड जैंतिया हिल, लेकिन ये हिमालय का हिस्सा नहीं है, ठीक है। इनके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो हमने क्या देखा दोस्तों, ये अरुणाचल प्रदेश में हिमालय की रेंज है, इसको पटकाई बूम बोलते हैं। नागालैंड में इसको नागा हिल्स बोलेंगे, मणिपुर में इसको मणिपुरी हिल्स बोलेंगे और मिजोरम में इसको मिजो हिल्स बोलते हैं। और ये क्या है, पूर्वांचली हिमालय का हिस्सा है, ठीक है। और पूर्वांचल हिमालय की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि यहाँ पे आपको डेंस फॉरेस्ट दिखाई देंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट है और सेडिमेंट्री रॉक्स यानी छोटे-छोटे मिट्टी के टुकड़े वो है, सेडिमेंट्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो this is what Purvanchal hills are. तो आई होप दोस्तों आपको अभी तक का आज का सेशन समझ में आया होगा। आ, कल हम बात करेंगे नॉर्दर्न indian प्लेन्स के बारे में, टू बी कंटिन्यूड टुमारो। अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा तो please do subscribe our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all, जय हिंद।